हेलो गाईज स्वागत आपका आमारी चैनल कैशुल गेमिंग में और स्वागत है आपका आज की दूसरी विडियो में और गाईजाब बात करने वाला है कि आप जो हमारा नया समुराइ मोड है उसमें जो हमारे मोड डाट आए होगे थुक कि आपको इसे हराना कैसे है एक ही गेम में अगर आप रैंडम स्कॉर्ड में भी जाते हो तो भी आप हरा सकते हो बट एक क्या रिक्वेस्ट रहे गया अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना इस वीडियो को कंजू से मत करना लाइक करके सब्सक्राइब कर देना अगर नहीं हो और बैल अगेंड प्रेस कर देना गईस ठीक है तो गाईस सबसे पहले बात कर लेते हैं इस मोड में जो आप टीम ले जाओगे उसकी तो गयाज मैं रिकमेंड करूँगा कि आप अपना स्कौर्ड ले जाओ जिसमें बादचीत हो जिसमें कोर्डिनेशन हो आप बात कर पाऊ उन लोगों से कैसे कैसे आपको खेलना है ठीक है तो गयाज एक बार आप जाओगे गेम में तो आपको मिलेगा यह बहुत अच्छा इसका इंट्रो अगरा सब कुछ अच्छा है और इस आप बोर नहीं होगे एक टाइम तक बोर नहीं होगे उसके बाद थोड़ा सा बोर होने लगोगे अगर आप इसे बार बार हरा लो और जो मैं बताओंगा उससे आप इसे बार बार अराम से हरा लोगे तो आपको इसे 15 दिन तक डेली 15 दिन तक डेली आपको इसे हराना पड़ेगा ताकि आपको जो हमारा अवतार है वो मिल पाई यह 22 डेस तक ही रहेगा खाली 22 दिन तक तो इसमें आप एक बर गेम में जाओगे तो आपको अलग- पूरे छिटे न उड जा इसकी तब तक आपको मारते रहना है आपको head लेते रहना है याइड लेना है आपको जितना हो सके और अगर scope की gun मिलती है कम डेमेज वाली gun मिलती है कोई बेकार सी gun मिलती है तो जाओ इसके सामने यार को Sight करो उसके बाद दूसरा ट्राय करो दूसरा भी नहीं होता तीसरा ट्राय करो ठीक है ज़्यादा मत करना कहीं सी में गेम नहीं चला जाए पुरा तो यह ट्राय करते हो आप फिर आपको देखने को मिलेगा इसमें पाँच रांड होते हैं हर रांड में ये सबको वाइप आउट करता है तो वह वाइप आउट करने से कैसे बचना है आपको वाइप आउट होने से कैसे बचना है वह मैं आपको बता देता हूँ आपको जो यह चारजर्ज देख रहे होंगे यहाँपे यह meditation के लिए यहाँपे रख रखा यहाँ से आप meditate करोगे तो आपकी health यहाँपे बढ़ेगी और यह सर्फ health काई काम नहीं करता अगर आप इसके पास जाओगे इसमें मेडिटेट करोगे तो ये जब तक मेडिटेशन वाला ओन रहेगा मामला यहाँ पे वो आपको बचा लेगा इसके वाइप आउट वाले स्ट्राइक से ठीक है वाइप आउट आप नहीं होगे एक शील्ड बन जाएगी ब्लू कलर में पूरी शील्ड बन जाएगी और इसका ओन रहना ज़रूरी है अगर ऐसा वाइप आउट वाला यह मूव चलने जा रहा हो तो आपको इसमें जल्दी से मेडिटेट करना है और अपने सारे स्कॉर्ड को इसके नीचे ले लेना है चार टावर होते हैं ऐसे और चारों यह काम करते हैं ठीक है मैंने आपको एक में करके दिखा दिया है यह जो बंदे बरे साथ थे यह आये थे रैंडम लेकिन हमने इसमें हरा दिया मॉंस्टर को तो और गैस आगे जो होता है यह आगे जब स्टेज तू पर आपे भूङ जाओगे स्टेज टू से वन के बीच में यह ज़ादा खतरना थे जाता है और आपचारे उसको ब्लोक नेटा है और और लाइन बना और थैक यह से कहसे बचना यह बढसा हम को इ defekt बैट के बिलॉक कर रहा होगा इह पर सरही सर पर मारना है और इससे पुर्ट कर लोगे तो गाइज यही है कुछ टिप्स और कुछ अगर ना समझ में आए कि कैसे क्या करना है तो मुझे बता देना एक चीज और है जो क्रेट आपको मिलेगा क्रेट में आपको बैज़ेश मिलेंगे और साथी साथ ही थी हमारी टिप जो बहुत लों के काम आने वाली अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो तो और अगर यहाँ तक देख रही हो तो लाइक ज़रूर से ज़रूर मार देना किसी को ना समझ में आए तो अपने फ्रेंड को भी शेर कर सकते हो यह वीडियो और कुछ अगर पुछना हो तो कमंट कर देना गाईस और मोड गैसा लगा वो भी बताना कमंट करके तो guys take care bye bye see you in next video